का नाम होता है। अ, एक तरफ में विश्व हिंदू परिषद ने शायद इसीलिए ये दरख्वास्त किया आपसे कि अयोध्या बन गया है, आप मथुरा और काशी भी दे दे, तो उसके बाद में और कोई, अ, इस तरह की मांग हिंदू समाज की नहीं रहेगी। ये आलोक कुमार जो विश्व हिंदू,
सबसे पहली बात तो यह है कि विश्व हिंदू परिषद हिंदू समाज की ठेकेदार नहीं है। वो राइट विंग आइडियोलॉजी को मानने वालों को रिप्रेजेंट करते, वो उस सेकुलर हिंदू को रिप्रेजेंट नहीं करते जो इंडियन नेशनलिज्म को मानता, नंबर वन। तो वो आप ये ठेका नहीं ले सकते वो। दूसरी बात यह है कि ये डराना है, धमकी देना है, दे दो वरना हम 6 दिसंबर कर देंगे। हम ये कहेंगे कि एक 6 दिसंबर हो गया, दूसरा हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तीसरा ये कि देश चलेगा तो संविधान से, रूल ऑफ लॉ से चलेगा, तुम्हारी या मेरी आस्था से नहीं चलेगा। आप ये नहीं कर सकते कि दे दो। भाई ये मस्जिद है, ये मेरे, मेरे फादर की शादी में मुझे जह, मेरी माँ को जहेज में या उनको नहीं आया सो है, समझे? तो ये मस्जिद है, हम कैसा देंगे? और वहां पर नमाज हो रही है। अब आप बोलेंगे हर चीज में आपका फेथ सुप्रीम है, तो मेरा फेथ कहां जाएगा? ये कैसे होगा? नहीं, हमारा आस्था है तो मेरी आस्था कम है क्या आपसे? तो हम ये कह रहे हैं देश आस्था से नहीं चलता है, ना चलना चाहिए।